अपने बाद देट चो यो अपने बाद से अपने बाद से तो भाई लोग बर्डे रनवीर कपूर का है लेकिन उन्होंने तौफो ओडियल्स को दिया है एनिमल का ओफिशल टीजर रिलीस करके जिसको देखने के बाद मैं सबसे पहले तारीफ करना चाहूँगा संदीफ रेडी वागा की ये बंदा एलान कर रहा है की मैं बनूँगा अगला राजकुमार हिरानी ऐसे सराज मॉली एक भी फ्रॉप नहीं दूँगा बंदे ने अभी तक सिर्फ तीन मूवी लिखी और डारेक्ट की है जो है अर्जोर रेडी, कभीर सिंग और तीसरी होगी एनिमल ये तीनों मूवी सूपर हिट है एनिमल एक दिसंबर को आएगी लेकिन मैं फिर भी इसे पहले से सूपर हिट बोल रहा हूँ कि ये बंदा खोकले दावे नहीं करता इसके अलावा मूवी सौकरोर के बजट में बनी है लेकिन इसका प्री बॉक्स ओफिस कलेक्शन सुनके तुमारे पैरो तले से समील किसक जाएगी इसके उपर हम लोग आगे बात करेंगे क्योंकि अब सीधे आते हैं इसकी ओफिशल टीजर पे तो हम लोग सब सब पहले टीजर से रस्मी का मंदारों को साइट करते हैं क्योंकि पूरे टीजर में सिर्फ ओब 20 सेकेंड दिखी हैं तो उनके उपर को ज्यादा बोलने को नहीं है क्योंकि टीजर में तीन ऐसे बॉलिवोड जाइन दिख रहे हैं जिन्होंने सब की हाइप खाली है एक्टिंग वाइस, क्याक्टर वाइस, लुक वाइस सबसे पहले रनवीर कपूर इस बंदे से राजकुमार हिरानी की संजू के बाद अगर किसी ने फान पर्फॉर्मेस निकलवाई है तो वो संदीव आगा रेड़ी है जिन्होंने जिस बूटालिटी से फादर सन का कॉम्बिनेशन दिखाया है वो जबरदस्त है जब रनवीर कपूर के कैरेक्टर को टीजर में मार, काड, खून, खराबा करते दिखाया जाता है तो उस जगा पे जो लाइन चल रही होती है बुरा जो देखन में चला बुरा न मिलिया कोई जो दिल खोजा आपना मुझसे बुरा न कोई तो उस जगा पे तुम पस ये बोलोगे की ये कैरेक्टर पूरा एनिमल है टीजर से ज़्यादा कुछ पता तो नहीं चलता लेकिन ये जरूर क्लियर हो जाता है कि एनिमल ट्रबर्ड फादर सन के रिलेशन्शिप के आसपास गुनेगी जो किसी तरह से अंडर वर्ल्ड से रिनेटेड होगी रनवीर कपूर का क्रेक्टर एक बहुत आमीर फैमली में पैदा होता है लेकिन उसके साथ बहुत ही बुरी चीज़े होती है जिसके बाद वो एक प्रोटोगोनिस से एक बहुत खुंकान साइकोपैद बन जाता है हाला कि टीजर में उन्हें भी ज्यादा नहीं दिखाए गया है पर जितना भी दिखाए है वो कमाल है उतने से सीन से ही उनकी हवानियत का पतल लगाया जा सकता है तो वर All आज की लिए बस इतला ही टीजर में ज्यादा कुछ था नहीं जो भी था मैंने वो बता दिया है मूवी एक दिसंबर को रिलीज हो रही है तो उस दिन तयार है ना मूवी रिव्यू के लिए और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं के तो कर लो इस तरह के वीडियो और आते रहेंगे